गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं सुमन यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में आपका स्वागत करती हूँ देखेगा स्टूडेंट्स, हमने वदिकाल के बारे में पढ़ लिया है, सिंदु घटी सिब्यता के बारे में पढ़ लिया है तो वदिकाल का ही एक पार्ट है रिगवेदिकाल, तो देखेगा जो आपका वदिकाल का टाइम है, वो है 1500 से 600 इसा पूरू है तो वेदिक काल को दो भागों में डिवाइड किया हुआ है वो कौन-कौन से हैं रिगवेदिक काल और उत्रवेदिक काल तो रिगवेदिक काल कौन सा था जिसमें रिगवेद से पता चला है तो हमारे जो वेद हैं वो कितने हैं चार हैं कौन-कौन से हैं, रिकवेद, सामवेद, यह जुरवेद और अथरवेद, तो रिकवेदिक काल है, इसका टाइम था 1500 से 1000 इससा पूरव है, और जो आपका उत्तरवेदिक काल है, उसका टाइम था 1000 इससा पूरव से 600 इससा पूरव है, तो देखेगा हमने वेदिक काल के बारे पार्ट रिग्वेदिकाल उसके बारे में पढ़ेंगे वेदों के बारे में भी आपको वाद में बताएंगे पहले हम पढ़ते हैं रिग्वेदिकाल तो देखें पढ़ते हैं रिग्वेदिकाल के बारे में तो देखेंगा स्टूडेंट्स सिंदु अडिसभेता के पतन के बाद वैदिकाल का आग्मन होता है और वैदिकाल के जन्दात कों थे आरिये थे तो आपने यह सब पहले आपको बता दिया आप अच्छे से पहले वाला वीडियो को देखेगा और जो वैदिकाल था वो पंदरासो से छेस्वेशा पूर्वे था और इसको दो कालों में विभ इस्सापूर्वए के काल खंड को वैदिक काल के संग्या दी जाती हैं और इस काल में वेदों की रचना की गई थी ठीक है नुट वेदिक काल का विवाजन भी दोभा गुमी किया गया है रिगवेदिकाल और उत्रवेदिकाल रिगवेदिकाल है वो कौन सा था पंद्रासो से एक हजार इस्सा पूरव है और उत्रवेदिकाल एक हजार से छहसो इस्सा पूरव है ओके उत्रवेदिकाल के बारे में भी हम बा के मद्धे तथा अन्य वेदों की रचना इसके बाद में मानते हैं जिस काल में रिगवेद की रचना की गई थी उसे ही रिगवेदी काल कहा जाता है ठीक है न तो रिगवेद के बारे में हम अलग से पढ़ेंगे अभी हम पढ़ते हैं उस काल में क्या-क्या था समाज कैसा था परशासन कैसा था व्यापार कैसा था ठीक ना तो देखेगा रिगवेदी काल की संपूर जानकर हमें रिगवेद से मिलती है और रिगवेदी में आरियों की निवासस्थल के लिए सर्वत्र सब्त सिंद्व है सब्द का प्रियोग मिलता है तो देखेगा इस्टूडेंट्स ऐसा माना जाता है कि जो वैदिकाल उसके जनम दाता थे आरिये आरिये ये बाहर से आये थे ये भारत के नहीं थे ये बाहर से आये थे और आर ये सब्द का अर्थ स्रेश्ट होता है ये सब हमने आपको पहले बताया हुआ आरियों के बारे में आप देखेगा वैदी काल के बारे में जो वीडियो बनाया है उसमें देखेगा आप अच्छे से डिटेल से बताया हुआ है वाँ पे तो जो आरिय हैं इनके बारे में अलग-अलग विद्वानों उने अलग-अलग मत दियें ठीक है ना तो आरियों का जो निवास अस्तल है इसके लिए सर्वत्र सब्त सिंदुए है सब्द का प्रियोग मिलता है ये कहां पर मिलता है रिगवेद में कई बार के उसने पूछ लेते हैं कि सब्द सिंदुए है सब्द किसके लिए आया है और कहां पर इसका प्रियोग किया गया है वो आपका रिगवेद और आरियों के निवास अस्तल के लिए सब्द सिंदुए है ठीक है अब देखें जो आरिये थे इनकी भासा थी संस्कृत रिगवेद में सर्श्वती नदी का बड़ा महत्व है आरिये निवास की ये है अत्ती महत्वपुन नदी थी रिगवेद में यमुना का प्रियोग तीन बार तथा गंगा का प्रियोग एक बार हुआ है रिगवेद में हिरने पिंड का वर्णन मिलता है निश्क अबुसन आदी हिरने पिंड से ही बनाये जाते थे रिगवेद के सात्वे मंडल में सुदास एमम दस राजों के मद्दे हुए यूद का वर्णन मिलता है जो की पुरुष्णी अर्थात रावी नदी के तट पर लड़ा गया इस यूद में सुदास की विजे हुई थी ठीक है ना तो हम रिगवेद के बारे में अलग से पढ़ेंगे तब आपको सात्वे मंडल जो भी है रिगवेद के बारे में इनफोर्मेशन वो आपको हम अच्छे से डिटेल से बताएंगे अब देखेगा रिगवेद काल है उसमें सामाजिक व्यवस्ता कैसी थी समाज कैसा था तो समाज की काई परिवार थी सबसे व्रत वेक्ति ही परिवार का स्वामी होता था जिसे कुलब कहा जाता था ठीक है ना जो पुत्री होती थी वह है अपने भाईयों की तरह ब्रह्मचरिय का पालन करती हुई अध्यान करती थी रिगवेद में विदूसी इस्त्रियों का वननन मिरता है अब देखो कई बार कि उसने पूछ लेते हैं ये कि रिगवेदी काल में विदूसी तीन इस्त्रियों के नाम बताओ या फिर रिगवेदी काल में विदूसी इस्त्रियां कोन-कोन थी ऐसे से कुछ पूछ लेते हैं तो देखेगा इनमें जो विदूसी इस्त्रियां थी रिग्वेदी काल में वो कौन सी थी गोसा लोपा मुद्रा सिक्ता निवावरी पोल्लोमी काक्षा व्रती विश्वेवारा ठीक है ये पर्मुक इस्त्रियां थी जो विदूसी थी जो बहुत विद्वान थी ठ रिख्वेदी काल में इस्त्रियों को यग्ये करने का दिकार भी प्राप्त था, इस काल में इस्त्री पूरुस सम्मान रूप से अबुसर पहनते थे, इस काल में गाय को अर्थात, गाय को यहां पर को आएगा, इस काल में गाय को अवध्धा माना जाता था, तो अवध्धा क इसे का जाता था, गाय को अवद्धा का अर्थ क्या होता है, कुछ भी पूछ लेतें, तो अवद्धा गाय को का जाता था, अवद्धा का अर्थ होता है, जिसकी हत्या नए कीजा सके, ठीक है, ओर रिग्वेदी काल में गाय को पवित्रे पसू मन जाता था, ओके, आरिये समा समाज में गोडा परम पसु में कुत्ता सुवर गधा ठता हीरन परमुग थे तो देखेगा आर्य समाज उसमें गोडा सबसे पिरिये होता था और अन्य जो पसु है उनमें जैसे कि कुत्ता है सुवर है गधा है हीरन है ये भी होते थे और गाय को क्या है पवित्र पसु माना जाता था जिसको अवधाबिक आ जाता था जिसकी हत्या नहीं की जा सके ठीक है रिग्वेदिक काल में विवाह एक उच एवं पवित्र संसकार मन जाता था याग्जिक कारियों में पती पत्नी दोनों की उपस्तिती आवसेक समझी जाती थी रिग्वेद में ऐसी कन्यों के उधारन मिलते हैं जो दिर्ग काल अथवा आजिवन एविवाह रहती थी ऐसी कन्यों को अमाजू कहा जाता था यह वेरी वेरी इंपोर्टेंट क्यूसन है कि अमाजू किसे कहा जाता था तो रिगवेदी काल में ऐसी कन्याएं हैं जो ज्यादा मतलब उनकी एज हो जाती थी तब तक वो एविवाहित रहती थी या फिर आजिवन हो विवाहि नहीं करती थी उनको क्या का जाता था अमाजू रिगवेद काल में नियोग पर्था परसली थी देखेगा ये क्यूसन भी कई बार पूस्ते नियोग पर्था क्या थी तो नियोग परता इसके अनुसार विद्वा इस्तरी संतान प्राप्ति के लिए अपने देवर के साथ पत्नी के रूप में रह सकती थी ठीक है ना या कोई जो बाज जो इस्तरी है या फिर जो विद्वा हो गई जिसके भी पुत्र प्राप्ति नहीं हुई है तो वह क्या अपने देवर के साथ पत्नी के रूप में रह सकती थी और बच्चा पैदा करती थी उसको नियोग परता ऐजाता था रिखवेद में कपडे के लिए वस्तर, वास और वसन आदी सब्तों का प्रियोग मिलता है किसके लिए? कपडे के लिए तो रिग्वेदी काल में कपड़ों को क्या का जाता था वस्तर वास और वसन अब देखेगा रिग्वेदी काल में मनोरंजन के साधन तो मनोरंजन के क्या क्या साधन थे रिग्वेदी काल में संगीत के अलावा घुरदोड रथदोड मल्यूद ये मनोरंजन के अन्य साधन थ तो रिग्वेदी काल में संगीत तो था ही था, संगीत के अलावा जैसे घुड़ दोड है, रथ दोड है, मल युद है, ये भी मनोरंजन के साधन थे अब देखेगा रिग्वेदी काल की धार्मी की स्थिती, तो धर्म कैसा था, ठीक है? रिग्वेदी काल में इंदर अत्य दिक सक्ति साली और प्राक्रमी देवता थे, जो दस्यियों के विजयता थे वे आर्यों के सर्वस्त देवता थे, रिग्वेदी में बिश्चक को देवताओं का चिकित सक भी कहा गया है देखेगा इक्यूसन भी कई बार पूच लेते हैं देवताओं का चिकिसक किसे कौन से देवता को का गया है वो है विसक जो रिगवेदिक काल का देवता है अब देखेगा यह जो है यहां पर दस्यू नाम आया है कि वह इंदर है वो सक्तिसाली प्राकरमी देवता थे वो दस्यू के विजयता थे ठीक है ना दस्यू के विजयता मतलब जो सिंदुगाडि सब्वेता के जो लोग है ना इनको हरा के ही तो आरियो ने वैदिक सब्वेता का आगमन किया था उद्ध्य का लव इसको वैदी काल आया था तो दस्चु यहाँ पर दस्चु कोन है सिंदुगाड़ी सब्वेता की लोगबाग तो सिंदुगाड़ी सब्वेता की जो लोग है उनके विजेता कौन थे उन पर विजे किस ने हासिल की थी आर्यूने की थी और इनके जो सबसे स यही सक्ति का परिचाइक थे जो ओस्ति और वनस्पति जगत के समवर्धन में योग करते थे ठीक है तो भसुओं का देवता कौन था पूशन था सक्ति का परिचाइक था सूर्य देवता और सूर्य देवता को ओस्ति और वनस्पति जगत का भी देवता बना गया है अगनी देवता का महत्वाइं इंदर के बाद प्रमुख था अगनी भी एक महत्वपुन देवता हमें थे अगनी को रिगवेद में आसिरसा अपाद गृत मुख और गृत प्रेस्ट गृत लोम अर्चे लोम या वब्रे लोम कहा गया है विष्णु विष्वय के सरंग्सक एम पालन करता तदा रिगवेद में आकास का विच्रन करने वाले सूरिय का रूप थे तो कई बार पूच लेते हैं कि भाई रिगवेद में सरंग्सक विष्वय के सरंग्सक एम पालन करता रिगवेद में 33 देवी देवताओं का उलेख मिलता है यह भी कई बार पूछ लेते हैं कि रिगवेद में कितने देवी देवताओं का उलेख मिलता है वह हैं 33 अस्तोमा सद्गमे वाक्य रिगवेद से लिया गया है तो अस्तोमा सद्ग में रिग्वेद से लिया हुआ वाक्य है मरुद रुद्र के पुत्र थे इसलिए वे अपने पिता की ही तरह बहंकर थे वे आंधिवत उफान के देवता थे तो आंधित उफान के देवता कौन थे? मरुद सूरिय से संबंदित देवी सावित्री को संबोधित गायतरी मंतर रिग्वेद में हुँ लेकित है तो जो गायतरी मंतर है ये भी रिग्वेद से लिया गया है गो सबसे प्राचिन यम अकासिय देवता थे रिक्वेदिक काल में विष्णु को उगाय के नाम से भी जाना जाता है तो उगाय के नाम से विष्णु रिक्वेद के नोवे मंडल में देवता सोम का उलेख है रिक्वेद में सोम को सूरिया का पति कहा गया है अगनी मनुसे और देवता के मद्दे सेत्तु के रूप में विद्यमान है मनुसे और देवता के मद्दे सेत्तु के रूप में कोन विद्यमान है अगनी देवता वरुन का तीसरा स्थान है जो जल या समुद्र का देवता है पहले इंद्र है फिर अगनी है फिर वरुन है तो वरुन का देवतों में तीस रास्तान है और वरुन वो जल या समुद्र के देवता है पर्थविवे सूर्य का निर्माता है तथा रित्तु अर्थात प्राकर्तिक संतुलन की रक्ष्या करता है इसे रित्त से गोप कहा जाता है तो रित्तस्य को अब किसे कोन से देवता को का आ गया है वरुन को अब देखेगा व्यापार वानेजे तो रिग्वेदी काल में व्यापार वानेजे कैसा था रिग्वेदी काल में वस्तु के बदले वस्तु की विन्यमे प्रथा का पर्षलन था ठीक है न तो वस्तु की व वस्तुविन में व्यापार के लिए दूर देसों तक व्यापार करने वाले वेक्ती को पणि कहा जाता था. इस काल में चमडे का कारिय करने वाले चर्मन कहला ते थे. रिगवेदी काल में आयस का प्रियोग कावच सिरस्त्रान बान तथा अन्याने अस्तर सस्तर के बनाने में होने लगा था अब देखेगा रिगवेदी काल की परशासनिक व्यवस्ता कैसी थी तो रिगवेदी काल में राजा का पदवन सानुगत होता था राजा के उपर जनता का अंकुष रहता था जनता मतलब विश ठीक है ना तो राजा है वो राजा का पत्तो मनसानुगे थोता था लेकिन वो हाड कठो राजा नहीं होता था उच पे नियंतरन होता था विश का जो जनता होती थी ठीक है राज के कार्यों में राजा के सहाता के लिए अनेक पदाधीकारी थे जिन में सेनापती तथा पूरोहित को महत तोपुन सथान प्राप्त था समपोन आर ये अनेक जनों में विभक्त थे अनेक जन थे अलग अलग ठीक ना ये जन ग्रामों में निवास करते थे ग्रामने ग्राम का मुख्या कहलाता था राजकर के रूप में पसू और अन दोनों ही दिये जा सकते थे आर ये दाथू गलाने और पीट कर विबिन आकार देने में पारंगत थे तो दाथू गलाते थे उसको पीट कर उसको अलग-अलग आकार भी देते थे बरतन भी बनाते थे ठीक है इसपर्स गुप्तचर को कहा जाता था जो जनता की गती वीदियों की सूचना राजा को देते रहते थे तो कई बार कि उसना आता है कि इसपर्स क्या था तो इसपर्स अब गुप्तचर था गुपचर को ही इस पर्स कहा जाता था और इसका कारिय क्या था जनता की गती वीदियों की सूचना राजा को देना सभा समीति राजा को उसके दैनिक परशासन और नई कदिकार से युक्त थी तो सभा समीति होती थी वै राजा को उसके दैनिक परशासनों नई कदिकार से युक्त थी ठीक ना यानि सहयोग देती थी सभा और समीतिया थी वो सभा समीति है इसके अध्यक्स को इसान कहा जाता था ठीक है ना तो जो दैनिक पर्शास नयाईक अधिकार है ये सभा समीति के पास थे राजा की हेल्प करते थे और सभा समीति का जो अध्यक्स था वो इसान कहा जाता था ब्राजपती गोचर भूमे का अधिकारी था रिगवेद में तक्सन अथ्वा त्वेस्टरा का वणनन मिलता है यह लकडी का कार्य करता था यह मुख्यता रत का निर्मान भी करता था रिगवेद में सूत, रतकार, करमार नाम उलेकित हैं जो राज्यापी से के अवसर उपस्तित रहते थे तो इस वीडियो में हमने रिगवेदी काल के बारे में पढ़ा है आगे के वीडियो में हम उत्रवेदी काल के बारे में आपको बताएंगे और उसके बाद हम सारे वेदों के बारे में आपको बताएंगे इस प्रकार से वैदिकाल हमारा कम्प्लीट हो जाएगा तो आगे के वीडियोज ऐसे ही देखते रहें और हमारे यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज को आप लोग सब्सक्राइब करें धन्यवाद